नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ा खुशखबरी है। खुशखबरी ये है ना, दिल्ली पुलिस के तरफ से दोस्तों होम गार्ड में बम्पर पदों पर दोस्तों वैकेंसी जारी की गई है। संपूर्ण जानकारी आपको बताएंगे। एक तो सिलेबस भी निकल के आ गया है, कल नोटिफिकेशन निकला था, सिलेबस नहीं आया था, क्या सिलेबस है। अब बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे सर हम भर यूपी के हैं, बिहार के हैं, कि भर सकते हैं कि नहीं, सारा कुछ आपको बताएंगे। और दोस्तों सारा कुछ सिलेबस वगैरह सारा कुछ कवर करेंगे, हाइट रनिंग वगैरह सारा कुछ कवर करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले पोस्ट देख लीजिए, दस हजार दो सौ पचासी पोस्ट है, बम्पर पोस्ट बोल सकते हो, ठीक है। अप्लाई 24 से यानी आज से स्टार्ट है दोस्तों, और 13 फरवरी लास्ट डेट है। तो लास्ट डेट का वेट मत कीजिएगा, 5-6 तारीख तक भर दीजिएगा। मात्र 100 रुपये आप लोगों का फॉर्म भरने का रुपये लगेगा, ठीक है। एज जो काउंट हो रहा है 1 जनवरी 2024, यानी इस डेट तक दोस्तों आपका मिनिमम एज 20 साल और मैक्सिमम 45 साल होना चाहिए। अच्छा खासा एज है, एज में मुझे नहीं लगता कोई बच्चों का दिक्कत होगा। अब डेट ऑफ बर्थ मैंने लिख दिया है, समझिएगा। अगर आपका जन्म 2 जनवरी 1979, उन्नीस सौ नवासी दोस्तों, उनासी समझ लो, इससे लेकर एक एक दो हजार चार के बीच में है ना, तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो। समझ रहे हो ना कितना एज है। तो भैया 45 साल तक एज दिया गया है, कोई दिक्कत कोई दिक्कत होने वाला नहीं है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ हमने लिख दिया है 2 जनवरी 1979 से एक एक दो हजार चार तक, क्लियर है। चलो क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, ओनली आप ट्वेल्थ पास हो ना भैया, इस फॉर्म को भर सकते हो, ओनली ट्वेल्थ। अब भैया एक सर्विस मैन हो तो उसके लिए तो और भी छूट मिलेगा। एक सर्विस मैन के लिए मात्र टेंथ पास मांगा गया है। नॉर्मल कैंडिडेट के लिए क्या मांगा गया है, तो भाई बारहवीं आप लोग पास हो तो भर सकते हो। तो बारहवीं तो सभी लोग करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस समझिएगा। सबसे पहले इसमें फिजिकल होगा। फिजिकल कहने का मतलब क्या है दोस्तों, आपका सबसे पहले रनिंग है, फिर आपका रिटन टेस्ट है, फिर आपका डीबी होगा, समझ रहे हो ना। अब पूछेगा क्या, सिलेबस समझाता हूं, उसके बाद दोस्तों रनिंग कौन कौन भर सकता है, सैलरी, काम वगैरह सारा कुछ बताएंगे। और दोस्तों देखिए एक चीज ध्यान समझिएगा, इसमें दोस्तों जो ऑलरेडी पढ़ाई कर रहा है उसके लिए तो और भी बढ़िया चीज है, मैं बता रहा हूं, समझिएगा। पहले सिलेबस समझिए। सबसे पहले दोस्तों इसमें आपका पूछेगा 80 क्वेश्चन, ठीक है, 80 क्वेश्चन पूछेगा। समय जो मिलेगा ना भाई आपको 90 मिनट का समय मिल रहा है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सबसे पहले इसमें सवाल क्या पूछेगा ये स्टार्ट करता हूं। पहला दोस्तों मैथ आपका पूछे जा पूछेगा, इसमें ध्यान रखिएगा। दूसरा क्या है दोस्तों, मैथ के अलावा साइंस है, दूसरा आपका साइंस यानी विज्ञान पूछेगा। तीसरा चीज क्या है, तीसरा जब आपका दोस्तों होने वाला है रीजनिंग, ठीक है, आपका रीजनिंग पूछेगा। चौथा क्या पूछेगा, ध्यान समझिएगा, सारा कुछ आपको डिटेल्स में बताता हूं। दिल्ली दोस्तों, दिल्ली का रिलेटेड जीके पूछेगा, यानी स्पेशल दिल्ली का, जिसमें दिल्ली का इतिहास हो गया, दिल्ली का संस्कृति हो गया, उससे रिलेटेड कुछ सवाल आपका पूछेगा। तो दिल्ली स्पेशल कुछ 5-6 क्वेश्चन पूछ सकता है, ये ध्यान रखिएगा। जो सिलेबस दिया गया वो मैं बता रहा हूँ। ये चार हो गया। पांचवा नंबर क्या पूछेगा, सारा जीके का ही पाठ है, मैं बता रहा हूं। देखो दोस्तों ये आपका पांचवा नंबर संविधान से संबंधित आपका जीके रहने वाला है, ठीक है। तो पूछेगा ये आर्टिकल पूछ दिया, अनुच्छेद आपका पूछ दिया, आपातकालीन का जिक्र कौन अनुच्छेद अनुच्छेद में है, सबसे पहले संविधान संशोधन पूछ सकता है। तो ये सब संविधान से रिलेटेड आपका टॉपिक पूछेगा पूछेगा। छठा पॉइंट क्या है दोस्तों? छठा है भाई आपका हिस्ट्री पूछेगा, यानी इतिहास। सातवां पॉइंट क्या है? सातवां में दोस्तों आपका हो गया सामान्य ज्ञान, यानी जीके बोल सकते हो, ठीक है, स्पेशल जीके। और दोस्तों आपका भूगोल पूछेगा, ज्योग्राफी, ठीक है। और आठवां बचता है लास्ट में आपका करंट अफेयर। ये दोस्तों टॉपिक है, इसमें से आप लोग ये देखो कि ज्यादातर टॉपिक कहां से है। एक हिस्ट्री, ये दोस्तों जीके जीएस का पार्ट हो गया, ये भी दोस्तों जीके जीएस का पार्ट है जिसमें ज्योग्राफी और आ गया। करंट अफेयर भी जीके जीएस का पार्ट है, बाकी दोस्तों साइंस में जीके जीएस का पार्ट है, और संविधान से रिलेटेड जीके भी जीके जीएस का पार्ट है। तो तीन ही सब्जेक्ट आपको बेसिकली पढ़ना है, मैथ पढ़ना है, रीजनिंग पढ़ना है, जीके जीएस पढ़ना है। जीके जीएस में आपका आपका इतिहास हो गया, भूगोल हो गया, नागरिक जिसको दोस्तों संविधान बोलते हैं, बाकी दिल्ली से रिलेटेड कुछ प्रश्न हो गया, और करंट अफेयर, ये जीके जीएस, यानी तीन ही चैप्टर तो आपको पढ़ना है, कोई एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है। हाँ, सबका अलग अलग सेक्शन बांटा गया कि इससे रिलेटेड भैया सवाल रहेगा। समझ गए आप लोग सिलेबस।
देखिए दोस्तों, आप लोगों को सिलेबस मैंने बता दिया। अब तैयारी आपको अभी से स्टार्ट कर देनी है और इसके लिए चक्षु पब्लिकेशन का आपको बुक ले लेना है, ठीक है। ये दिल्ली होम गार्ड गृह रक्षक जिसको बोलते हैं समान भर्ती परीक्षा 2024 के जो सिलेबस है ना, उसके अकॉर्डिंग ये प्रैक्टिस सेट के लिए आपका बेस्ट बुक होने वाला है। इसमें आपको 21 प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएगा। प्रैक्टिस सेट से दोस्तों एक तो आपका स्पीड इंक्रीज होता है और आपको आइडिया भी लगता है ना किस टाइप का एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा। और 2450 से ज़्यादा आपको बहुविकल्पीय प्रश्न इस बुक में देखने को मिल जाएगा। चक्षु पब्लिकेशन का बुक है दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से ऑनलाइन ले सकते हो या नदी की दुकान पर उपलब्ध है वहां से भी ले सकते हो।
अब देखिए दोस्तों ध्यान समझिएगा फिजिकल के बारे में। हाइट कितना है तो भर सकते हो 165 सेंटीमीटर, फीमेल का एक सौ बावन सेंटीमीटर, तो साढ़े पांच फीट मेल का हाइट मांगा गया, ज्यादा नहीं है, आसानी से भर सकते हो, ठीक है। रनिंग एज वाइज अलग अलग है, 1600 मीटर का रनिंग होगा अगर दोस्तों ये मेल का है और फीमेल का भी सोलह मीटर, सोलह सौ मीटर यानी 1.6 किलोमीटर बोल सकते हो। 1600 मीटर को और किलोमीटर में चेंज करते हो ना दोस्तों तो 1.6 किलोमीटर होता है, ठीक है। अगर आपका एज 30 साल से कम है मेल का तो 6 मिनट का समय मिलेगा, फीमेल का दोस्तों आपका 8 मिनट। 30 साल से कम एज वाले जो यंग है उसको भैया ज्यादा मेहनत करा रहा है यहाँ पर 6 मिनट और 8 मिनट फीमेल का। 30 से 40 साल के बीच अगर आपका एज है तो 7 मिनट समय और फीमेल को 9 मिनट समय। अगर 40 से 45 साल के बीच में आपका एज है तो 8 मिनट और फीमेल को 10 मिनट समय। ये आप लोगों ने समझ लिया, क्योंकि इसीलिए 45 साल तक एज मांगा जा रहा है, ठीक है, तो ये समझ लिया। अब इसमें सैलरी दोस्तों आपको 25,000 अप्रोक्स में सैलरी मिलने वाला है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब आपके मन में सवाल आएगा सर कौन कौन इस फॉर्म को भर सकता है, हम यूपी बिहार अदर स्टेट से हैं तो भर सकते हैं कि नहीं। तो ये दोस्तों आप लोग नोटिस देखोगे ना, उसमें लिखा गया है, एक तो दोस्तों सिटीजन ऑफ India यानी भारत के नागरिक है तो वो भर सकते हैं। साथ में दोस्तों रेसिडेंस मांगा गया है कहाँ का भैया, आपका दिल्ली का रेसिडेंट जो बच्चा है व्यक्ति है वही भर पाएगा, यानी दिल्ली का निवास मांगा गया।
तो वो है, वो उसके लिए प्रूफ क्या चाहिए, आपके पास वोटर कार्ड दिल्ली का हो या दोस्तों कोई भी मतलब पहचान पत्र हो, जैसे बैंक का होता है ना, सेंट्रल बैंक का कोई भी दोस्तों आपके पास खाता हो तो वो भी काम चल जाएगा, तो कोई दिक्कत होने वाला नहीं है, ठीक है। और ये दोस्तों अदर स्टेट के लिए बेसिकली बोल सकते हो वैकेंसी नहीं रहने वाली, ठीक है। तो ये
देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको नोटिस के माध्यम से भी कुछ जानकारी दे देता हूँ ताकि आपको स्पष्ट क्लियर हो जाए। यहाँ पर देखो टोटल वैकेंसी तो ऑलरेडी मैंने बता दिया, यहाँ पर कैटेगरी वाइज कितना कितना आरक्षण मिलता है वो सब बताया गया है, ठीक है। तो ये सब आपको पता होगा। अब देखिए यहाँ पर कौन अप्लाई कर सकता है, यहाँ पर आप लोग देखो सबसे पहले इंडिया का तो सिटीजन है, साथ में देखो resident of national capital territory of of Delhi, ठीक है, दिल्ली एनसीआर का आपके पास होना चाहिए तभी भर सकते हो। देखो proof of resident of Delhi, यानी दोस्तों दिल्ली का प्रूफ आपका चलेगा, जैसे मैं वैलिड पासपोर्ट हो, इलेक्शन कमीशन का मतलब वोटर आईडी कार्ड हो, या दोस्तों राशन कार्ड हो, लाइसेंस हो, या दोस्तों पासबुक वगैरह, ये सब आपका कोई हो तो काम चल जाएगा। तो ये प्रूफ के लिए मैंने बता दिया। बाकी यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हो ना क्या लिखा गया है दोस्तों, दस हज़ार दो सौ पचासी जो होम गार्ड है ना स्वयं सेवकों को तीन साल की अवधि के लिए दोस्तों नामांकन है, जिसे दो साल तक आगे बढ़ाया जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा। ये आप लोग पढ़ सकते हो, आमंत्रित किए गए आवेदन कैटेगरी में कितना कितना है, तो ये दोस्तों आपको मैंने बता दिया सारा कुछ।
ये सब मैंने समझा दिया। हाँ, दिल्ली के बच्चों के लिए बहुत ही सुनहरा मौका है ये। शुरू में दोस्तों वैकेंसी आपको मैं बता दूं, ये भी कि तीन सालों के लिए है, फिर दो साल बढ़ा दिया जाएगा, इसका मतलब पाँच साल हो जाएगा। ये भी चीजें मैं आपको बता देता हूँ, तो ये जरूर आप लोग भरिएगा। अब इसलिए मैं बता रहा हूँ ना, ऐसा ध्यान समझिएगा इसको क्यों भरना जरूरी है, क्योंकि दोस्तों इसमें आपको एक्स्ट्रा समय भी मिल जाएगा। कैसे मिल जाएगा, देखो जो बच्चा जैसे आप मान के चलो रेलवे की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, रेलवे हो गया, या दोस्तों बैंक से रिलेटेड जॉब का तैयारी कर रहे हो, या दोस्तों एसएससी का तैयारी कर रहे हो, या कोई भी कोई भी गवर्नमेंट जॉब का आप लोग तैयारी कर रहे हो, या अदर्स कोई भी अदर्स तो कोई भी गवर्नमेंट जॉब का तैयारी कर रहे हो ना, इसमें दोस्तों ड्यूटी करने के बाद आपके पास टाइम मिलेगा। यही प्राइवेट आप लोग पूछते हो सर पार्ट टाइम ऐसा कौन सा, हमारा परिवार की स्थिति ठीक नहीं आती स्थिति, तो पार्ट टाइम जॉब कर कर आप लोग इसका ये होता है ना, पार्ट टाइम के तौर पर इसको कर सकते हो, और साथ में कंपटीशन जो है उसका तैयारी भी आप लोग कर सकते हो, जो आप लोग एसएससी वगैरह बैंकिंग एग्जाम या दोस्तों रेलवे की तैयारी कर रहे हो तो उसका भी कर सकते हो। तो पार्ट टाइम के तौर पर आराम से कीजिए, रात में टाइम मिल जाएगा, एक, एक ही मतलब समय लगाएगा ना, या सुबह में लगा दे, इवनिंग में, या एक शिफ्ट में आपका ड्यूटी रहेगा, बाकी समय आपके पास पढ़ने का मिलेगा। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों, दिल्ली में ही जॉब रहेगा, ये भी ध्यान रखिएगा। तो जरूर आप लोग ट्राई कीजिएगा, और सैलरी भी अच्छा खासा है। ये सब चीज़ें मैंने आपको समझा दी, बता दी, तो कोई डाउट तो नहीं है ना आपको? जरूर जाकर फॉर्म भरिए, दिल्ली के व्यक्ति है तो भरिए फॉर्म, आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। बाद में कौन जानता है कि हमेशा दोस्तों क्या हो, ठीक है, ये चीज़ें हैं तो मैंने आपको समझा दिया। कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, हम लेटेस्ट वैकेंसी का आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते हैं। धन्यवाद।